नमस्ते, मेरा नाम शुभम है और आप मुझे Brain of Bihar पे देख रहे हैं। ये एकदम नया न्यूज है सहारा क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी से रिलेटेड और सुप्रीम कोर्ट से, क्योंकि जस्ट हम देख रहे थे साइट पे तो ये हमको पता चला एकाएक कि ऐसा मामला सुप्रीम कोर्ट में 27 फरवरी को लिस्टिंग के लिए रखा गया है। तो क्या है पूरा मामला, आइए जानते हैं इस वीडियो में। ग्वालियर के में जो हाई कोर्ट है, high court of MP Madhya Pradesh, वहाँ वहाँ पे केस हुआ है सहारा क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी जो है S S C C S L, Sahara credit cooperative society limited, इसके अगेंस्ट में, इसके डायरेक्टर और ब्रांच मैनेजर के अगेंस्ट में एफआईआर करने के लिए वहाँ पे क्लेम हुआ था, जो कि वहाँ पे इंटरटेन नहीं किया गया और बोला गया कि आप या तो सुप्रीम कोर्ट को अप्रोच करिए, नहीं तो आप प्रॉपर सोसाइटी एक्ट में जो प्रावधान है उस हिसाब से आप क्लेम या एफआईआर लॉन्च कराइए। और ये पांच लोग मिलके किए हैं, महेश चंद्र वाजपेयी और चार लोग और हैं। और केस हुआ है किस पे, ये हुआ है आपका सहारा क्रेडिट पर, डायरेक्टर के ऊपर और ब्रांच मैनेजर के ऊपर। तो स्टार्ट केस हुआ है ग्वालियर से, हाई कोर्ट से, और हाई कोर्ट में नहीं निष्कर्ष निकला, हाई कोर्ट इंटरटेन नहीं किया। पहले पिटीशन डाला गया, रिट पिटीशन, रिट पिटीशन को जुलाई में आपका 14 जुलाई को उसका ऑर्डर आ गया है और रिट उसी के अगेंस्ट में अपील भी किया गया, तो अपील को भी 26/8/2022 को डिसमिस कर दिया गया। तो इसी डिसमिस अपील के अगेंस्ट में पार्टी क्या किया कि सुप्रीम कोर्ट में 27 जनवरी 2023 को एक केस फाइल किया है, जिसका लिस्टिंग हुआ था 3 फरवरी 2023 को। और उसमें ये बोला गया, लिस्ट हो गया, सब कुछ प्रॉपर वे में हो गया था कि 3 वीक के बाद इसको लिस्ट किया जाए और कंप्यूटराइज जो लिस्टिंग का सिस्टम है उस हिसाब से सुप्रीम कोर्ट के वेबसाइट पर अभी टेंटेटिव डेट दिखाया जा रहा है 27 फरवरी को ये सोसाइटी का सुनवाई होगा इनके मामले में। टोटल ओवरऑल इंडिया का हम बात नहीं कर रहे हैं, केस 5 लोग किए हैं और 40 लाख का मात्र मैटर है। तो हो सकता है कि 27 तारीख के पहले sahara india इस 40 लाख को का भुगतान करके और केस हटवा दे, कि अभी तक सोई हुई है, तब जाके वहां केस गया है। लेकिन ये वीडियो हम तुरंत इसलिए बना दिए कि इसको आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ताकि और भी अगर कोई क्लेम पेंडिंग है, अगर जो भी सुन रहे हो वीडियो को मेरे, वो इस मामले में टैग करा के मामला को बड़ा करे, क्योंकि 40 लाख सहारा के लिए कोई मायने नहीं रखता है सुप्रीम कोर्ट में जब पार्टी पहुंच गया तो ये तुरंत भुगतान करके मामला को खत्म करना चाहेगी।
तो ये बहुत ही अच्छा न्यूज है कि सब लोग सोच रहा था कि अप्रैल में गया, अप्रैल में गया, अप्रैल में गया, तो अप्रैल में नहीं फरवरी में ही इसका लिस्टिंग हो चुका है और हो सकता है कि 27 फरवरी को सुनवाई हो। तो इसमें ये बात है। दूसरा चीज है, दिल्ली हाई कोर्ट में जो हुआ है वो तो विश्वास करने लायक नहीं है जिस सिस्टम से कोर्ट का बिहेवियर है पिछले एक साल से, क्योंकि जब तक रोक नहीं लगा हुआ था sahara india पे, तो उसके पहले का सुनवाई का आप लोग तरीका देखिएगा और रोक लगने के बाद का सुनवाई का तरीका देखिएगा, कोर्ट का बिहेवियर चेंज हो गया है। अब क्यों हुआ है, क्योंकि अब इतना बड़ा मामला है सहारा का और पच्चीस हजार पचास हजार करोड़ का, तो आप लोग सो, सोच लीजिए कि कैसे चीज़ों को मैनेज किया गया कि सरकारी वकील भी वही कह रहे हैं, सहारा के वकील भी वही कह रहे हैं कि टाइम दे दीजिए, इधर से उधर कर रहे हैं। तो कितना मिली भगत है इन लोगों की, आप लोग समझिए कि पब्लिक को केवल मूर्ख बनाया जा रहा है कि कोर्ट में मामला है और कोर्ट के सरकारी वकील लड़के पैसा दिलवा देंगे। और दिल्ली हाई कोर्ट में केवल एक लाइन एएसजी के द्वारा बोल दिया गया कि हम लोग केस को ट्रांसफर कर रहे हैं, ट्रांसफर किए नहीं है, कर रहे हैं। उसके बाद उसमें कोई सुनवाई नहीं होती है और बोल दिया जाता है कि सीधे आ जाइए अप्रैल पे, मतलब चार पांच महीना बाद आइए, और उसके बाद अप्रैल वाला डेट के बाद फिर गर्मी का छुट्टी होगा, बोलेगा जुलाई अगस्त में आइए। मतलब साल भर में दो तीन डेट पड़ेगा, एक साल उसको कोर्ट खा जाएगा, आप मरते रहिए। तो इसमें ये बात है कि जब एएसजी बोल ही दिए हैं कि सुप्रीम कोर्ट में हम केस ट्रांसफर कर रहे हैं और ये मामला 27 फरवरी को लिस्ट हो रहा है, तो क्यों ना इसी में आप टैग करवा दे रहे हैं। जब ट्रांसफर करने की बात कर रहे थे तो अभी तक तो ट्रांसफर फाइल नहीं हुआ है सुप्रीम कोर्ट में, आप इसी के साथ टैग कराइए जब सहारा क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी का मामला है। तो सोसाइटियों का मामला जब एक बार लिस्ट हो गया तो अलग से मेहनत करें, इसी में टैग कराइए ताकि तुरंत लिस्टिंग हो जाए, आपको डेट नहीं लेना पड़ेगा। जब इतना आप चिंतित हैं कि नहीं दिल्ली हाई कोर्ट से मामला उठाकर सुप्रीम कोर्ट लेके जा रहे हैं टाइम काटने के लिए, तो मामला लिस्ट हो चुका है, इसी में आप टैग कराइए। और आप लोग इस वीडियो को शेयर करिए ताकि उनके पास पहुंचे कि लोग देख रहे हैं और क्या आप कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि आजकल लोग आप जो कहें उस पर भरोसा कर लेगा कि हाँ ऐसे ऐसा कुछ नहीं है, खाली टाइम कटा जा रहा है कोर्ट के तरफ से और सब मैनेज है ऊपर से नीचे तक, सीधा बात। क्योंकि एक पटना हाई कोर्ट का आप कंपैरिजन कर लीजिए दिल्ली हाई कोर्ट से कि यहाँ पे मामला किसी और पे था, उसके बाद भी अगर एक अच्छे एडवोकेट ये जज मिल गए थे तो इनको रगड़ के रख दिए कि हार पाँच के इन यहाँ नहीं कंप्रोमाइज हो पाया तो सुप्रीम कोर्ट से एक ऑर्डर भेजवा दिए कि नहीं ये गड़बड़ है हाई कोर्ट पटना।
लेकिन वही दिल्ली हाई कोर्ट को आप देखिए, मार्च 2022 तक सुनवाई हो रहा था, अपडेट लिया जा रहा था, कंप्लेन जितना लोग किया था उसका स्टेटस पूछा जा रहा था, स्टेटस रिपोर्ट यहाँ कुछ नहीं, साल भर हो गया कुछ नहीं, सहारा अपना मस्ती में है और पब्लिक यहाँ देख रहा है कि कोर्ट से आदेश आएगा तो मेरा भुगतान होगा। मिला जुला के सब सिस्टम को क्या किया गया है, उस पर कंट्रोल कर लिया गया है सहारा से कि जो वो चाहेगी वही होगा, क्योंकि पैसा उसके पास है और पैसे से सब कुछ घूम रहा है। लेकिन लास्ट में उम्मीद, उम्मीद के अलावा और कुछ कर नहीं सकते हैं हम लोग। उम्मीद करिए कि 27 फरवरी को सुनवाई हो और सहारा के जो लोग हैं वो भी ये देख रहे होंगे और इसमें ब्रांच मैनेजर को भी पार्टी बनाया गया है, तो कम से कम इंटरनल लोग अभी भी जागे और आगे बढ़ के अपने ही क्लेम करें सहारा पे कि हाँ भुगतान नहीं करिएगा तो हम लोग फंसेंगे, या ये सच्चाई है कि वो फंसेंगे, और वो प्रेशर अभी भी नहीं बना रहे हैं कि आप भुगतान करवाइए। फिर जैसा होगा हम बताएंगे 27 वाले अपडेट पे। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।